कहानी है, इसलिए मैं फिर से आपको एक बार और सुना रहा हूं, ध्यान से सुनना। कौवा देखा है? कौवा और कोयल दोनों आप लोगों ने देखा होगा। और कौवा का रंग भी काला होता है और कोयल का रंग भी काला होता है। लेकिन हुआ का एक बार जो कौवा और कोयल दोनों में बहस छिड़ गई, जैसे दोनों में बहस छिड़ गई तो कौवा अपने आप को लगा कोसने, अपने आप को कोसने लगता है कि भगवान ने मेरे साथ बहुत ही बड़ा अन्याय किया है। तो कोयल कहती है, भैया घबराओ नहीं, आखिर क्या बात है, भगवान ने तेरे साथ क्या नाइंसाफी कर दिया है? कहता बहन देखो ना, मेरा रंग काला है। तो कोयल बोलती तो क्या हुआ, मेरा भी तो रंग काला है। तो कौवा बोला, अरे तू ठीक है, तुम कितनी प्यारी बोलती, कितनी सुंदर बोलती है, तेरी बोली सब लोग सुनना चाहते हैं, तेरी आवाज़ को सब लोग लाइक करते, पसंद करते, लेकिन मेरा देखो, मेरी आवाज़ को कोई सुनना तक ना चाहता है। मैं दरवाजे पर किसी के अगर बैठ जाता तो वो मेरे को ढीला मार के भगा देते हैं, किसी पत्थर से मार के भगा देते हैं। मैं श्राद्ध पे काम आता हूँ, लोगों का फेंका हुआ जूठा भोजन खाता हूँ, मैं इस जिंदगी से खुश नहीं हूँ। तो कोयल बोलते क्या हुआ, अगर तू इस जिंदगी से खुश नहीं है तो जा भगवान से मिल और भगवान से अपनी शिकायत करे, मेरे से शिकायत करने से कुछ ना होगा। कौवा उड़ता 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 हिमालय पर्वत पर चला गया भगवान शंकर के पास, और वहां पर भगवान शंकर के पास जाता है और कहता है, भगवान मैं अपनी जिंदगी से खुश नहीं हूं। भोले बाबा बोलते क्या दिक्कत है? कहता मेरा रंग काला, मेरे को कोई लोग पसंद ना करता, मेरे को कोई लोग पालता नहीं है, मेरे से कोई प्रेम नहीं करता है, कोई इज्जत नहीं, जिसके दरवाजे पर बैठ जाता हूँ लोग भगा देते हैं, झूठा खाना खाता हूँ, श्राद्ध पर काम आता हूँ, मेरे को ये जिंदगी पसंद नहीं है। कहता तो मेरे को भगवान दूसरा कुछ बना दीजिए। तो भोले बाबा कहते हैं बहुत ही भोले बम भोले, कहते बताओ क्या बनना चाहते हो? तो कौवा बोलता है कि मैं कोयल है तो वो भी काली, लेकिन क्या गजब की बोलती है बाबा, मेरे को ऐसा बना दीजिए। कहता ठीक है, तो जा एक बार अपनी बहन कोयल से तो मिला, देखो कोयल के क्या फीलिंग है, क्या कोयल अपनी जिंदगी से खुश है? कहता ठीक है बाबा। भगा भगा कौवा फिर से आता, कोयल बहन बहन कोयल बहन कोयल बहन बताओ। बाबा ने पूछा क्या तुम अपनी जिंदगी से खुश हो? तो कोयल बोलती है कौन बोला कि मैं खुश हूं?
मैं अपने रंग से खुश नहीं हूं। मेरे रंग जो काली, कहीं पर भी किसी समाज में बैठ जाता हूं, मेरे को काले रंग की वजह से लोग मेरे को पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, कौआ काली ये सब चीजें बोलते हैं सब। काला रंग से मेरे को बहुत ही घृणा है, मैं काली हूं। तो कहता तू भी खुश नहीं है? कहता ना मैं भी ना खुशी। अच्छा तो चलो भोले बाबा के दरबार में चलो। अब कौवा और कोयल जो है दोनों भोले बाबा के दरबार में चल चलते हैं। जैसे चलते वहां पर कौवा और कोयल दोनों बोलते, भगवान मैं तो अपनी जिंदगी से खुश नहीं हूं। कहता तो तुम दोनों बताओ अब क्या बनना चाहते हो? कोयल बोलती है अगर मौका मिले तो आप मेरे को एक पैरट बना दीजिए। पैरट, क्या गजब, उसके लाल लाल ठोंठ, उसको लोग पालते हैं, लोग मिट्ठू मियाँ मिट्ठू मियाँ कह के बुलाते हैं। क्या गजब की उसकी बोली है, लोग पाल करके उसको मीठे मीठे फल खिलाते हैं। वाह वाह वाह, क्या गजब साय है, शानदार। कहता अच्छा तो पैरट बनना चाहता है, लेकिन जा तो एक बार पैरट से मिल तो आ। कौवा और कोयल दोनों भगे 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 जाते हैं। एक बगीचे में, मिट्टू मियाँ मिट्टू मियाँ किधर हो, कहाँ हो? इधर को हूँ, यहाँ पर हूँ। मिट्टू मियाँ पैरट बोलते हैं, लेकिन दोनों लोग पेड़ के इर्द गिर्द ढूंढते हैं, लेकिन मिट्टू मियाँ को पाते नहीं है। सर मिट्टू मियाँ भी हरे, पेड़ भी हरा, दोनों लोग हरे में हरा घुल गए, पता नहीं चला, पेड़ का चार चक्कर मार दिया। किसी तरीके से ढूंढते ढूंढते पाया। मिट्टू मियाँ मिट्टू मियाँ क्या तुम बोलते हो यार, तेरे को लोग पालते हैं, क्या गजब की तेरी स्टाइल है, क्या गजब तू दिखता है, तेरे लाल लाल ठोड़ है, वाह रे क्या गजब, भगवान तेरे तेरे को क्या गजब बनाया, तू अपनी जिंदगी से बता बहुत खुश है। कहता कौन बोला रे कि मैं अपनी जिंदगी से खुश हूँ? कहता तू भी खुश नहीं है? कहता ना। चल अभी भी भगवान शंकर के पास जाता है। तीनों लोग चलते हैं, कौवा भी जाता, कोयल भी जाती, तोता भी जाता, तीनों लोग जाते हैं। वहां पर कहते हैं कि मैं भी अपनी जिंदगी से खुश नहीं। तो कहता आखिर अगर मौका मिले तो क्या बनना चाहोगे? तीनों लोग बोलते हैं अगर मौका मिले तो मैं मोर बनना पसंद करूंगा। अच्छा मोर बनना पसंद करोगे? जा पहले तो एक बार मोर से तो मिला। जाते हैं तीनों लोग भगे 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 जंगल में मोर को ढूंढते हैं। बेचारा मोर दुबक के छुप के बैठा रहता है। अरे मोर भाई मोर भाई कहाँ हो कहाँ हो? हाँ इधर को हूँ। अरे इतना खोपचा में क्यों बैठा है? अरे तू तेरे को नेशनल Bird बोला जाता है, तू राष्ट्रीय पक्षी है, क्या गजब के तेरे पंख है, लंबे लंबे बड़े बड़े, वाह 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 क्या गजब, तू जिस चिड़िया घर में तेरे को पाले जाते हैं, अपनी स्वादिष्ट जो भोजन तेरे को दिए जाते हैं, और तू क्यों इसे छुप करके बैठा है? तेरे जब पंख खुलने का इंतजार लोग करते, लोग तेरे साथ सेल्फी खींचते हैं, फोटो लेते, कैमरा में कैद करते हैं, वाह वाह क्या गजब का भगवान ने तेरे को बनाया, तू अपनी जिंदगी से बहुत खुश होगा। कहता कौन बोला रे मैं अपनी जिंदगी से खुश हूँ? ध्यान से सुन, अभी एक आवाज आ रही है, ध्यान से सुन। पता चला? कुछ सुनाई दे रहा है? क्या है? कौवा बोलता पता नहीं मेरे को क्या है। मोर बोलता है देख ध्यान से सुन, इस शिकारी की चलने की आवाज है, शिकारी आएगा, हमको पकड़ लेगा, मार देगा, तीर से मार देगा, मैं गिर जाऊंगा, मर जाऊंगा, और मेरे बदन से जो पंख है उसको एक एक करके निकालेगा, निकाल करके ले जाकर मार्केट में बेचेगा और मार्केट में बेच करके अपने पैसा कमाएगा। लेकिन लोग मेरे पंख को, को सजा करके अपने घरों में शान करते हैं। इधर को मेरा प्राण निकल जाता है और लोग अपने घरों को सजाते हैं। अगले क्षण का पता नहीं है कि मैं अभी हूं, अगले क्षण में पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाएगा, अगले क्षण मेरी मौत है, मेरे को खुद नहीं पता है। और तू कहता मैं अपनी जिंदगी से खुश हूं, हमेशा मेरे को डर के बैठना पड़ता है। कहता तू भी खुश नहीं है। कहता तो तू क्या बनना चाहता है? कहता तू सबसे खुश है। कहता कैसे मैं खुश हूँ? कहता तू चिकन बिरयानी सुना है, हाँ मुर्गा बिरयानी, सब बिरयानी का नाम सुना है, सबका भोजन बनता है, लेकिन कभी कौवा बिरयानी का नाम सुना? तेरे को कोई मार कर खाता है? तेरे को किसी से मारने का डर है क्या? हम्म किसी चीज का दिक्कत है क्या? तेरे को कोई पाल करके जेल में रखता है क्या? नहीं ना, कहीं कुछ सबसे खुश है तू। कौवा बोलता मैं बड़े भाग्यशाली हूं। वहां पर कौवा की आंख खुल जाती है। दोस्तों इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है, कभी अपनी लाइफ की तुलना कभी किसी दूसरे के साथ कंपेयर मत करो, किसी के साथ भी। डोंट कंपेयर टू एनीवन। आप जैसे भी हो, जहां पर भी हो, जिस परिस्थिति में हो, आप अच्छे हैं। यदि आप दूसरे का देखेंगे तो पक्का आप अपने आप को दुख में ही डालेंगे। कभी भी दूसरे को सुख देख करके तुम परेशान मत हो। दूसरा क्या कर रहा है, क्या चीजें नहीं कर रहा है, फर्क कुछ नहीं पड़ने वाला, ऐसा सोचना चाहिए। तुम जहां पर हो, जैसे भी हो। कुछ लोग कहते हैं अरे उसके घर जन्म लिया वैसा है वैसा है, उसके घर ये, अरे कहीं कुछ नहीं। जो जहां पर है उतना में ही परेशान रहता है और उतना में हमको सुखी रहना चाहिए। हमको दूसरे का देख करके कुछ अधिक नहीं सोचना चाहिए। कहा जाए तो दूसरे का देख करके अपना सर मत फोड़ो, नहीं फोड़ना चाहिए कभी नहीं, कभी। Don't compare to anyone. If you will compare then always you have to be sad. आपको हमेशा दुखी ही जीवन व्यतीत करना पड़ेगा।